Asalamo alikum वरहमतुल्लाह। दोस्तों, मैंने अपनी लास्ट वीडियो में आप लोगों को बताया था कि आप सेहती एप्लीकेशन से covid vaccine के लिए अपॉइंटमेंट कैसे बुक करेंगे। दोस्तों, अगर आप लोगों ने अभी तक उस वीडियो को नहीं देखा है तो वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप covid vaccine लेने के बाद आप अपने मोबाइल से covid vaccine की medical report को kaise download karenge। सो दोस्तों, वीडियो को बिना स्किप किए शुरू से लास्ट तक जरूर देखें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। चैनल का सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री है, सब्सक्राइब करने के कोई भी पैसे नहीं लगते। चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बेल के आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए। सबसे पहले आप अपने सेहती एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। सेहती एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद यहाँ से आप साइन इन को प्रेस करेंगे। साइन इन को प्रेस करने के बाद यहाँ पर आप अपना इकामा नंबर इंटर करेंगे और यहाँ पर आपके सेहती का जो भी पासवर्ड हो उस पासवर्ड को यहाँ पर इंटर करेंगे। इकामा नंबर और पासवर्ड इंटर करने के बाद यहाँ से आप साइन इन को प्रेस करेंगे। आप जैसे ही साइन इन को प्रेस करेंगे, आपका जो भी मोबाइल नंबर सेहती के साथ लिंक होगा उस पर एक 4 डिजिट का वन टाइम पासवर्ड भेजा जाएगा। आप उस वन टाइम पासवर्ड को यहाँ पर इंटर करेंगे। इंटर करने के बाद यहाँ से आप नेक्स्ट को प्रेस करेंगे। आप जैसे ही नेक्स्ट को प्रेस करेंगे, आपका सेहती में लॉगिन कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ से आप covid-19 vaccine को प्रेस करेंगे। आप जैसे ही covid-19 vaccine को प्रेस करेंगे, आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। इस पेज पर यहाँ पे आपको 3 ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ से आप व्यू अपॉइंटमेंट को प्रेस करेंगे और उसके बाद यहाँ से एक बार और फिर से आप व्यू covid-19 vaccine appointment को प्रेस करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपने जो भी covid-19 vaccine की फर्स्ट डोज ली है वो यहाँ पर शो हो जाएगी और यहाँ पर आपके सेकेंड डोज वैक्सीन की डिटेल्स शो हो जाएगी। जैसे कि यहाँ पर आपका नाम शो हो जाएगा और यहाँ पर आपका इकामा नंबर शो हो जाएगा और यहाँ पर आपके सेंटर का नाम शो हो जाएगा और यहाँ पर आपके अपॉइंटमेंट की डेट शो हो जाएगी और यहाँ पर आपके अपॉइंटमेंट की टाइम शो हो जाएगी। यहाँ से आप कट के निशान को प्रेस करेंगे। फर्स्ट डोज वैक्सीन लेने के बाद अगर आप में कोई सिम्टम आता है तो, तो यहाँ से आप रजिस्टर सिम्टम्स को प्रेस करेंगे। आप जैसे ही रजिस्टर सिम्टम को प्रेस करेंगे, आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ से आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे और यहाँ से आप रजिस्टर सिम्टम्स को प्रेस करेंगे।
आप जैसे ही रजिस्टर सिम्टम्स को प्रेस करेंगे आपके सामने एक नया पेज ओपन हो जाएगा। उसके बाद यहाँ से आप रजिस्टर सिम्टम्स को प्रेस करेंगे। आप जैसे ही रजिस्टर सिम्टम्स को प्रेस करेंगे यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन शो हो जाएंगे। Agar aapko first dose vaccine lene ke baad koi pareshani hoti hai to yahan se aap usko check mark karenge. Check mark karne ke baad aap scroll karke neeche aayenge aur yahan se send symptoms ko press karenge. Uske baad yahan se aap previous ko press karenge aur yahan se aap covid-19 vaccine medical report ko press karenge. आप जैसे ही covid-19 medical report को प्रेस करेंगे आपके covid-19 medical report की सर्टिफिकेट आपके मोबाइल में डाउनलोड हो जाएगी। जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं ये मेरा सर्टिफिकेट है जो कि मेरे मोबाइल में डाउनलोड हो चुका है। आप चाहें तो इसका एक प्रिंट आउट भी लेकर रख सकते हैं या आप इसको अपने मोबाइल में भी सेव करके रख सकते हैं। इस सर्टिफिकेट के ऊपर यहाँ पर आपका नाम शो हो जाएगा और यहाँ पर आपका इकामा नंबर शो हो जाएगा और यहाँ पे आपकी डेट ऑफ बर्थ शो हो जाएगी और यहाँ पर आपकी नेशनलिटी शो हो जाएगी और यहाँ पर आपकी वैक्सीन टाइप शो हो जाएगी, आपको किस कंपनी का वैक्सीन लगा है और यहाँ पर फर्स्ट डोज डेट शो हो जाएगी, आपका फर्स्ट वैक्सीन किस डेट को लगा है। सो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और आपके मन में कोई कन्फ्यूजन है तो नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें।